गुद मॉर्निंग मेरा नाम खुशी है हमने मॉडल बिनाया है मानव पांच तंत्र हम टीम में तीन लोगे मानव पांच तंत्र का यह मतलब है यदि हम भोजन हम भोजन नहीं करेंगे तो हमें कोई उर्जा प्राप्त नहीं हो सकती जैसे कोई प्रोटीन प्राप्त नहीं होईगी या आदी बिटामिन हमें प्राप्त नहीं हो सकती इसलिए भोजन ग्रैंड करते हुए उर्जा प्राप्त होती है जैसे प्रोटीन बिटामिन आदी जल हमें प्राप्त होती है हमें भोजन ग्रैंड करना चाहिए मुख भोजन के अंत ग्रेंड करने पर दांतों दुआरा पीसे गए और चबाई हुए गए भोजन को छोटे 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 तुकडों में तोड़ दिया जाता है और लार भोजन को मिक्स करने में साहिता करती है और लार का दूसरा नाम लाला रस है डुट मॉनिंग मेरा नाम अनला और हमने यह प्रोजेक्το हमें भी इसमत बनाए जिसमें कि जब हमाया भोजन हमारे मुख में जाता है यह मानंना मुह में जाता हैं तो वह हमारे दाटों दौरेफ़ा हम्हार नली में आता है जिससे ग्रशिका क्याते हैं और यह जो ग्रशिका होता है यह मतलब चिकनी इसकी आहार नली के दिवारे चिकनी होती है जिससे कि हमारा भोजन जो सलाइबा में मिला होता है हमारे दात और हमारे जीव के बीच में लार गरंती पाए जाती है जिसमें हमारा जो भोजन होता है हमारे आहार नली द्वारा हमारे अमाष्य में और हमारे आमाष्य में जब हमारा भोजन जाता है तो यहां पर हमारे तीन प्रकार के मतलब रेमिंग और पेप्सियों और S.C.L. पाय जाते हैं जो कि हमारे भोजन को पचाने में सहायक होते हैं और जब हमारे भोजन अमाशे में आता है तो हमारे भोजन अमले होता है लेकिन जब हमारे भोजन अमले होता है लेकिन यह जो पिताशे होता है पितासे में पितरस होता है जो हमारे बोजन को शारे बनाने में मदद करता है और फिर हमारे बोजन अमाशे से ये छोटी आत में आता है जहां पर हमारे छोटी आत में आता है जहां पर हमारे जो भोजन होता है वो पच जाता है और वो हमारे शरीर के विविन भागों में पहुचाया जाता है और फिर जब हमारा जो अवशिशित परदार्त होता है वो हमारे बड़ी आत में आ जाता है और हमारी बड़ी आत वो जल का अशुशन करता है और जब हमारा उशिष्ट परधात बड़ी आत्में आ जाता है तो वो मलाशे तक पहुचा जाता है और हमारे जो हमारा उशिष्ट परधारत होता है वो मलाशे में आकर हमारी गुदा द्वार में पहुचता है जो हमारे मल द्वारा हमारे सरी से बहार निकलता है अहार नली भोजन को चबाने के बाद जब भोजन अहार नली में जाता है तो उसकी दिवारी चिकनी होती है जिससे उस पर भोजन चिपके ना और संकुचित वाय अमासे में चला जाए और अमासे में किसी परकार का भी पाचन नहीं होता है और अमासे जठर रंदी को श्रात करता है और जठर रंदी में SEL, Pepsin, Renin आदी पाया जाता है